नमस्कार, मैं हूँ Mrs Anita Jack, Seth Vidya Mandir English high school and junior college में से हिंदी अध्यापिका। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं छठी कक्षा हिंदी पाठ्यपुस्तक में से पाठ छः, मेरा अहोभाग्य। प्रस्तुत पाठ में लेखक चंद्रगुप्त विद्यालंकार जी ने गुरुदेव रविंद्रनाथ जी से हुई भेंट से संबंधित कुछ यादें बताई है। बच्चों, मेरा अहोभाग्य यानी मेरा नसीब। मैं अभी इस पाठ को पढ़ने जा रही हूँ। फरवरी 1936 में मुझे शांति निकेतन जाना था। वहाँ एक साहित्यिक कार्यक्रम होने वाला था। मैं बहुत ही उल्लसित था क्योंकि उस कार्यक्रम की अध्यक्षता स्वयं गुरुदेव रविंद्रनाथ जी करने वाले थे। निश्चित दिन कलकत्ता से हम बहुत सारे लोग शांति निकेतन के लिए रवाना हुए। लगभग एक दर्जन हिंदी वालों का यह दल शांति निकेतन के सुंदर अतिथि भवन में ठहराया गया। वह अतिथि भवन अशोक वृक्षों के सघन पवन के बीचों बीच बनाया था। बहुत ही सुंदर, बड़ी और अच्छी इमारत थी वह। जैसा सोचा था वैसा ही पाया। ऊपर की मंजिल में एक कमरे में हमें ठहराया गया। कमरे के बाहर एक विस्तृत बरामदा था। बरामदे में खड़ा होकर अगर बाहर देखा जाए तो सामने ही सघन बकुल वृक्ष दिखाई देते थे। दूसरे दिन प्रातःकाल ही हमें बताया गया कि गुरुदेव का स्वास्थ्य ठीक नहीं है, अतः कार्यक्रम की बैठक में वे नहीं आ पाएंगे। मैं बहुत निराश हो गया। तथापि हमें यह जब मालूम पड़ा कि उनके डॉक्टर ने लोगों को केवल पंद्रह मिनटों का समय दिया है जिसमें गुरुदेव के दर्शन तथा उनके साथ संक्षिप्त वार्तालाप भी हो सकता है, तब हमारी खुशी का ठिकाना न रहा। हम बेसब्री से उस क्षण का इंतजार करने लगे। मध्याह्न के बाद गुरुदेव की भेंट हुई। करीब चार बजे गुरुदेव की धारणा थी कि कुछ दो तीन आदमी होंगे, पर जब उन्होंने पंद्रह जनों को देखा तो मजाक में उन्होंने कहा, अब मेरी क्षमता दरबार लगाने की नहीं है। चर्चा के दौरान गुरुदेव ने कहा, अब से पचास बरस पहले जब मैंने कहानियाँ लिखना शुरू किया था तो इस क्षेत्र में एक आधी आदमी था। मेरी प्रारंभिक कहानियों में ग्रामीण जीवन के संसर्ग का ही वर्णन है। उसके पहले इस तरह की कोई चीज़ बांग्ला भाषा में नहीं थी। मेरी कहानियों में ग्रामीण जनता की मनोवृत्ति के दर्शन होते थे। उन कहानियों में कुछ ऐसी चीज़ है जो संसार के किसी भी देश के आदमी को भा सकती थी, क्योंकि मनुष्य स्वभाव तो दुनिया में हर एक जगह सा नहीं है। गुरुदेव के कुछ समय के लिए रुके तभी अपने आप मेरे मुंह से निकल पड़ा, गुरुदेव, आपके मन में काबुली वाला इस कहानी का विचार कैसे आया? यह लोकप्रिय कहानी देश के सभी भाषाओं के सभी बच्चों को ही बहुत प्यारी लगती है। गुरुदेव बोले, वह कहानी कल्पना की सृष्टि है। एक काबुली वाला था, वह हमारे यहाँ आता था और हम सब उससे बहुत परिचित हो गए थे।
मैंने सोचा उसकी भी एक छोटी लड़की होगी और जिसकी वह याद किया करता होगा। इसी तरह वार्तालाप होता रहा। हम सबके लिए एक मानसिक खाद्य था। आश्चर्य की बात यह कि पंद्रह मिनट के बजाय चालीस मिनट हो चुके थे। अब गुरुदेव उठे, चल पड़े। जाते जाते उन्होंने कहा, जब मैं ऐसे कोई वार्तालाप के लिए कम समय देता हूँ तब मेरी बात सचमुच ठीक न मानिएगा, क्योंकि मुझे स्वयं लोगों से बातचीत करने में आनंद आता है। हम सब ने गुरुदेव को धन्यवाद दिया और विदा ली। मैं अतिथि गृह के मेरे कमरे में वापस आया। गुरुदेव के साथ हुए वार्तालाप से मुझे एक असाधारण उल्लास की अनुभूति हो रही थी। पर जब मुझे पता चला कि जिस कमरे में मुझे ठहराया गया उसी कमरे में स्वयं गुरुदेव काफ़ी समय तक रह चुके थे, अब तो मेरी खुशियों का ठिकाना न रहा। ओहो, मुझे तो यह भी बताया गया कि गुरुदेव ने गीतांजलि का अधिकांश भाग इसी कमरे के बरामदे में बैठकर लिखा था। मैं सचमुच भाव विभोर हो उठा। क्या यह सच है? मेरा अहोभाग्य था कि मैं उसी कमरे में ठहरा था जिसमें नोबेल पुरस्कार प्राप्त गीतांजलि रची गई थी। देखो, लेखक ने गुरुदेव से स्वयं भेंट मुलाकात की कुछ यादें संस्मरण हमें यहाँ बताया है। सन 1936 में जब लेखक 12 दर्जन यानी 12 लोगों के साथ जब साहित्यिक कार्यक्रम में शामिल हो गए, उन्हें अतिथि भवन के सुंदर इमारत में ठहराया गया था। यह अतिथि भवन बकुल के सघन वृक्षों से भरा हुआ था और इस इमारत के सामने एक विस्तृत बड़ा सा बरामदा भी था। लेखक मन ही मन खुश हो गए थे। उन्होंने सोचा कि मैंने जैसा सोचा था वैसा ही पाया। दूसरे दिन जब सुबह सुबह उन्हें बताया गया कि गुरुदेव का स्वास्थ्य ठीक नहीं है, अतः वे कार्यक्रम को नहीं आ पाएंगे, ये बात सुन के लेखक बहुत निराश हो गए थे। पर जब उनके डॉक्टर ने कहा कि केवल पंद्रह मिनट तक वो आपसे वार्तालाप कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं, तब लेखक को बहुत खुशी हो गई। मध्याह्न में करीब चार बजे के बाद लेखक की गुरुदेव से भेंट हो गई और वार्तालाप के दौरान गुरुदेव जब बात करने लगे तो गुरुदेव ने अपने कहानियों के बारे में बताया कि मैंने अब से पचास बरस पहले से कुछ कहानियाँ लिखना शुरू किया है और मेरे कहानियों में ग्रामीण जीवन के ही ज़्यादातर संस्कार मिलते हैं। कुछ कहानियाँ बांग्ला भाषा में लिखी गई है और इन ग्रामीण कहानियों का मनुष्य स्वभाव पर कोई ऐसा परिणाम भी हो चुका है। बातचीत के दौरान किसी ने एक बात छेड़ी।
लेखक ने गुरुदेव से कहा कि आपके कहानी में काबुली वाले का एक पात्र आया हुआ है, तो ये विचार आपके मन में कैसे आया? तो लेखक ने कहा कि काबुली वाला तो एक कल्पना की सृष्टि है, मैंने केवल कल्पना की है। कोई एक काबुली वाला था और वो हमारे घर आता जाता था, शायद उसकी एक बेटी होगी और उस बेटी के बारे में उसने कुछ कहानियाँ ऐसे लेखक को बताई होगी और उसको सामने रखकर लेखक ने कुछ ऐसी कहानियाँ लिखी है। वार्तालाप होते होते चालीस मिनट कब गुजर गए लेखक को ही पता नहीं चला। लेखक को लगा कि उन्हें कुछ मानसिक खाद्य यानी कुछ ऐसा पोषक खाद्य मिला था और जब सचमुच उन्होंने गुरुदेव के साथ वार्तालाप किया और गुरुदेव को धन्यवाद लिया, लेखक बहुत खुश हो गए थे। साथ ही साथ उन्हें यह भी पता चला कि लेखक को जहाँ ठहराया गया था वहाँ पे गुरुदेव ने अपनी गीतांजलि को लिखा था। तो लेखक के खुशी का ठिकाना न रहा। लेखक भाव विभोर यानी बहुत खुश हो गए। शायद उनको लगा कि ये मेरा अहोभाग्य ही था जिसमें नोबल पुरस्कार प्राप्त गीतांजलि को रचा गया था, उसी कमरे में लेखक को ठहराया गया था। यह लेखक के लिए उनका अहोभाग्य, उनका अच्छा नसीब ही था। तो बच्चों, आपको इस संस्मरण के बारे में पता चला है। धन्यवाद। बच्चों, आपके लिए एक गृह कार्य है। प्रश्न एक, एक वाक्य में उत्तर लिखो। दो, अपने परिवार से संबंधित कोई संस्मरण लिखो। संस्मरण यानी कुछ यादें। प्रश्न तीन, निम्नलिखित शब्दों के लिंग और वचन बदलकर लिखो।